Welcome learners, this is your mentor, teacher and friend here. Last के वीडियोस में हमने कुछ प्रैक्टिस सेशन को डिस्कस किया था, तो आज हमारा प्रैक्टिस सेशन नंबर सेकंड है सब्जेक्ट और वर्ब agreement का। ये हमारा टॉपिक टेस्ट हो रहा है, ठीक है। आप लोग मैच करते चलिएगा, कितने करेक्ट हो रहे हैं, आप अपना खुद का एनालिसिस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ से आज हम लोग ये सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, Swift's Gulliver's Travels have been read by me several times. देखिए क्वेश्चन को आराम से पढ़िए, पूरा पढ़िए, फिर सेंस लगाइए, ठीक। जो स्विफ्ट हैं वो हमारे लिटरेचर के सभी स्टूडेंट्स जानते होंगे। स्विफ्ट महोदय एक बहुत अच्छे राइटर हैं, ठीक है, राइटर थे आई मीन। तो और सब्जेक्ट और वर्ब agreement में मैंने एक रूल आपको पढ़ाया था कि कुछ ऐसे एस एंडिंग नाउन्स होते हैं जो देखने में प्लूरल लगते हैं, ठीक है। गुलिवर्स ट्रेवल्स को देख करके हमें ये नहीं सोचना है कि हमारा जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल है। क्यों? क्योंकि जो स्विफ्ट है, स्विफ्ट की ये किसी पुस्तक का नाम या किसी कंपोजिशन का नाम हो सकता है गुलिवर्स ट्रेवल्स, ठीक है। आया समझ? तो हमारा जो सब्जेक्ट है, तो इस तरह से हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है तो जो वर्ब आएगी वो भी सिंगुलर ही आएगी, यानी हैज़ बीन होना चाहिए था, ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है। आई होप समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Neither he nor his father is interested in joining the party. Neither और नॉर ये कंजंक्शन होते हैं, मैंने आपको सिंटैक्स में पढ़ाया भी था, ठीक है। तो देखिए नीदर के बाद में प्रोनाउन ही आ रहा है, नॉर के बाद में एक नाउन है पजेसिव एडजेक्टिव के साथ में, ठीक है। तो इसमें क्या देखना होता है कि नॉर के बाद में जो नाउन आता है, ठीक है, नाउन के बाद में जो नॉर आता है वो डिसाइड करता है कि हमारा वर्ब कैसा होगा, ठीक है। तो हिज फादर चूँकि सिंगुलर नाउन है तो इसलिए जो वर्ब है यहाँ पे इज ही आई है, इट मीन कि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है, ठीक है। और अगर प्रॉब्लम नहीं लग रही है तो हमारे पास एक ऑप्शन और होता है नो एरर का, ठीक है, हमें उसको टिक करना चाहिए। हम्म, तो इसका मतलब इसमें ऑप्शन नंबर फाइव हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है।
Next, children likes to eat chocolates rather than sweets. Children, हमारा सब्जेक्ट क्या है? चिल्ड्रन, यानी कि जो सब्जेक्ट है वो प्लूरल है। वर्ब कैसी आएगी? चूँकि सिंटैक्स का चैप्टर है, टॉपिक टेस्ट चल रहा है, तो जब हमारा ये सब्जेक्ट प्लूरल है तो हमारी वर्ब कैसी आनी चाहिए? ये भी प्लूरल आनी चाहिए। लेकिन क्या हमारी वर्ब प्लूरल है? तो एब्सोल्युटली नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि लाइक्स लिखा है, होना क्या चाहिए था? लाइक होना चाहिए था, ठीक है। Next, unless you work hard you can not succeed. Unless you work hard, देखिए अनलेस के साथ में यू है और यू के साथ में हम सबको पता है कि जो वर्ब होती है, वर्ब होती कैसी है? प्लूरल होती है। क्यों? क्योंकि यू के साथ में, आई वी यू दे के साथ में हमेशा जो वर्ब होती है वो प्लूरल चलती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे वर्ब कैसा है? सिंग, सिंगुलर के तरीके यूज़ किया गया है, यानी हमारी जो एरर है ऑप्शन नंबर सेकंड में है। जस्ट अ मिनट जी, तो हमारा एरर कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर सेकंड में, ठीक है। नेक्स्ट जी, the climate of this place do not suit me. Okay, सबसे पहले देखना है हमारा क्या सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है? द क्लाइमेट. क्लाइमेट क्या है? सिंगुलर सब्जेक्ट है, यानी वर्ब, आप आप सेंस लगा लीजिएगा, ठीक है। The climate of this place, of this place से बिल्कुल भी अल्यूजन नहीं रखना है, ठीक है। क्या दिक्कत, क्या हमें ध्यान में रखना है? रखना है हमको द क्लाइमेट हमारा क्या है? सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ये रहा वर्ब, तो वर्ब क्या होना चाहिए था? डज नॉट. आया क्या है? डू नॉट. ईयर कहाँ है? ऑप्शन नंबर थ्री में, ठीक है। Next, the director along with the staff members were present for the annual day celebration. Okay, अगर आपको याद हो जी, एक सेकेंड, हम्म, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको सब्जेक्ट एंड वर्ब एग्रीमेंट में एक रूल ये भी पढ़ाया था कि जब भी, जब कभी भी सब्जेक्ट के साथ में विद हो, टुगेदर विद हो, अलोंग विद हो, इन एडिशन टू हो, एंड नॉट हो, लाइक हो, अनलाइक हो, हेडेड बाई हो, गाइडेड बाई हो, कंट्रोल्ड बाई हो, लेड बाई हो, या अलोंग विद जैसे मैंने पढ़ दिया, ठीक है, जैसे मैंने चर्चा कर दी, ये सभी हो और उसके साथ में एक और सब्जेक्ट हो, ठीक है। तो ये जो सब्जेक्ट होता है ना, ये सिर्फ टिटुलर यानी नाम मात्र का होता है, इसमें मेन सब्जेक्ट क्या है? द डायरेक्टर, ठीक है। तो ये जो डायरेक्टर है, डायरेक्टर के अकॉर्डिंग हमारी वर्ब आएगी, यानी क्या आएगा? वर्ब आएगी यहाँ पे वाज होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन आया क्या है, वेर, ठीक है। तो एरर हमारा कहाँ है, ऑप्शन नंबर थ्री में, right. Next, if you follows my instructions you will get a suitable reward for that. If you follows, देखिए ऐसा एक सेंटेंस हमने पहले भी डिस्कस कर रखा है, अभी जस्ट दो तीन क्वेश्चन पहले ही हमें याद करना चाहिए कि आई वी यू दी के साथ में हमेशा जो वर्ब फॉर्म होती है वो प्लूरल आनी चाहिए, ठीक है। तो यू के साथ में यहाँ पे क्या है, फॉलोज है एब्सोल्युटली, तो इसका मतलब एरर कहाँ पे है, यहाँ पे। और हाँ, अगर आप यहाँ से भी कोरिलेट कर लेते हैं तो भी ठीक है, और आप इसको ऐसे भी कोरिलेट कर सकते हैं कि इफ़ के साथ में, है ना, इफ़ वाली जो क्लास होती है ये, यानी ये जो सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है हमारा इफ़, तो इफ़ क्या होता है, हमेशा जो इसके साथ में जो क्लास होती है वो क्लास होती है सिंपल प्रेजेंट में, ठीक है। और जो इसमें, अ, प्रिंसिपल क्लास होती है, यानी you will get a suitable reward for that, ये होनी चाहिए, अ, सिंपल फ्यूचर में, चूँकि है ही, ठीक है। तो इफ़ यू फॉलोज, फॉलोज तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि यू हमेशा कैसा वर्ब माँगता है, प्लूरल वर्ब, ठीक है। जिसका मतलब एरर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, ठीक है। Next, Raman was one of those great sons of India who has earned everlasting fame for scientific researches. देखिए सब्जेक्ट देखिए पहले, रमन, नो डाउट ठीक है, सिंगुलर है, सिंगुलर वर्ब भी है, okay. One of those great sons of India, मैंने आपको ये पढ़ाया है कि वन ऑफ के बाद में आने वाला जो नाउन होता है वो प्लूरल होना चाहिए। नाउन कहाँ है, those great sons of India, ठीक है, सन्स है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो वन ऑफ के बाद में जब प्लूरल नाउन आता है उसके बाद में जो भी रिलेटिव प्रोनाउन होता है, यानी हु, ठीक है, हु के बाद में जो वर्ब आती है एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग आती है। एंटीसीडेंट कौन है, सन्स है, सन्स ऑफ इंडिया यानी प्लूरल। तो जैसा सन्स ऑफ इंडिया होगा वैसा ही यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन के बाद जो वर्ब आएगी वो होनी चाहिए, यानी ये प्लूरल तो ये भी प्लूरल, ठीक है। तो एरर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर थ्री में। क्या होना चाहिए था, who have earned everlasting fame, ठीक है। Next, if I was in her shoes I would have died with shame. देखिए ये जो सेंटेंस है हमारा, ये कंडीशनल सेंटेंस है, ठीक है। और यहाँ पे इफ़ आई वाज तो कतई नहीं होगा, कभी भी कंडीशनल सेंटेंस में वाज का यूज़ नहीं किया जाता है, इसको आप जान सकते हैं, ठीक है। रूल मैंने आपको पढ़ाया भी है सिंटैक्स में। यहाँ पे हमको हैड करना चाहिए, ठीक है। If I had in her shoes I would have died with shame. देखिए, और रही बात कंडीशनल सेंटेंसेस की, इसको मैं एक बार आपको ये पूरा चैप्टर बहुत ही डिटेल में पढ़ाऊँगी, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल भी नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ पे कौन सा क्या रूल सेट कर दिया गया है। ओके, चलिए next.
My father in law who live in Mumbai has come to stay with us. My father in law, my father in law क्या है, नाउन क्या है, ये है सिंगुलर नाउन, ठीक है। हु लिव इन, भाई लिव क्यों आ गया, क्योंकि जो सब्जेक्ट है, जो सब्जेक्ट है हमारा, जो नाउन है हमारी, वो कैसी है, सिंगुलर है। सब्जेक्ट क्या होना चाहिए था, लीव्स, ठीक है, हु लीव्स इन मुंबई होना चाहिए था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड में एरर है। Okay, next, each girl was given, ji, each girl was given a bunch of flowers which, which pleased them very much. जी देखिए, इच जो है हमारा, इच के बाद में आने वाला जो भी सब्जेक्ट होता है वो सिंगुलर होना चाहिए, ठीक है, और इसके बाद में जो वर्ब आती है वो भी सिंगुलर होती है, जैसे कि ऑप्शन नंबर टू में है, यानी ये यहाँ तक तो ठीक है। आगे चलते हैं, ए बंच ऑफ फ्लावर्स, ये भी करेक्ट है, विच प्लीज्ड देम, देखिए देम की ज़रूरत यहाँ पे नहीं थी, क्यों नहीं थी, क्योंकि यहाँ सब्जेक्ट हम सिंगुलर मान रहे हैं और वर्ब भी सिंगुलर लगा रहे हैं, तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव केस आएगा वो भी क्या होना चाहिए, हर होना चाहिए। हर, हर क्यों होगा, क्योंकि जो यहाँ पे सब्जेक्ट है वो है हमारा गर्ल, बॉय होता तो हम हिज कर देते, ठीक है। Question number twenty two, Vinay was happy that Mukesh and his sister was going, was going on the same train next day. ठीक है, विनय वाज हैप्पी करेक्ट है, that Mukesh and his sister, ठीक है, वाज गोइंग, भाई वाज गोइंग क्यों होगा, क्योंकि ये रहा एक सब्जेक्ट और उसके बाद में कंजंक्शन एंड लगा है और फिर ये रहा अनदर सब्जेक्ट, तो यहाँ पे भाई जब सब्जेक्ट डबल हो गए तो प्लूरल, अ, यहाँ पे जो वर्ब है वो कैसी आनी चाहिए थी, प्लूरल आनी चाहिए थी। क्या होना चाहिए था, वेर होना चाहिए था। क्या आया है, वाज आया है, इसका मतलब एरर कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर सेकंड में, ठीक है। Next, the disclosure of the synopsis of the Thakur Commission report on the assassination of Missus Indra, Missus Gandhi have raised several vital questions. Okay, देखिए स्टूडेंट्स, कभी भी, अ, अगर कोई सेंटेंस लेंदी आ जाता है तो पहली बात तो हम लेंदी सेंटेंस को देख करके पहले नर्वस हो जाते हैं, जो कि बहुत ही गलत काम है। हमें ऐसा बिल्कुल भी अपने मन में, अ, डाउटफुल नहीं होना है, ठीक है। सब्जेक्ट को पकड़ना है। सब्जेक्ट क्या है भाई, सब्जेक्ट है हमारा द डिस्क्लोजर, ठीक है। इसको देख लिया, इसके अकॉर्डिंग वर्ब भी लगा देना है। हो सकता है वर्ब थोड़ा लेट में आए, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए देख लेते हैं। The disclosure of the synopsis of the Thakur Commission report on the assassination. Assassination तो देखिए यहाँ पे नाउन है, ठीक है, कोई सोचना ही नहीं, आर्टिकल भी लगा है, no doubt. Of Mrs Gandhi have हैव क्या है? हैव रेज्ड है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सब्जेक्ट है हमारा सिंगुलर था, आया है हैव, एरर कहाँ है? इसका मतलब ऑप्शन नंबर फोर्थ में, ठीक है। क्या होना चाहिए था? हैज़ रेज्ड। क्यों होना चाहिए था? क्योंकि जो हमारा सब्जेक्ट है द डिस्क्लोजर, वो है singular. Okay, next question. My sister in law with her husband now in Mumbai were present in the function. देखिए, my sister in law with her husband, अभी अभी हमने ये रूल पढ़ा, आपको रियलाइज, आपको, आपको रिकॉल भी कराया कि विद होता है एंड नॉट होता है, टुगेदर विद होता है, हेडेड बाई होता है, गाइडेड बाई होता है, ऐसे बहुत सारे और भी हैं वर्ड्स। तो इनके साथ में पहली बात तो डबल, डबल सब्जेक्ट होते हैं, ठीक। एक ये रहा सब्जेक्ट, दूसरा ये रहा सब्जेक्ट। तो जो पहला आया सब्जेक्ट होता है यानी कि ये, इसके अकॉर्डिंग वर्ब लगती है। कहाँ है वर्ब, चलिए ढूंढ लेते हैं। My sister in law with her husband now in Mumbai were present in the function, at the function, ठीक है। एरर कहाँ है? एरर हो गई हमारी कहाँ पे? यहाँ पे, यहाँ पे वरना होकर के पास होना चाहिए था, ठीक है। Next, the number of people applying were so large that the college had to stop issuing application forms. देखिए, द नंबर ऑफ पीपल, ये भी मैंने आपको रूल पढ़ा ही दिया है। ए नंबर ऑफ के साथ में क्या होता है और द नंबर ऑफ के साथ में क्या होता है। A number of plus plural noun होता है और उसके बाद में जो वर्ब आती है वो प्लूरल होती है, और द नंबर ऑफ पीपल, हाँ, the number of plus noun, noun जो होता है वो प्लूरल होता है और सॉरी माफ़ कीजिएगा जी, द नंबर ऑफ के साथ में प्लूरल नाउन तो ज़रूर होता है लेकिन जो वर्ब होती है वो सिंगुलर होती है, ठीक है। कोई डाउट, कोई डाउट हो तो तुरंत बताइएगा, मैसेज कर दीजिएगा, मैं क्लियर कर दूंगी, ठीक। तो देखिए, द नंबर ऑफ पीपल जो होता है ना, एक निश्चित मात्रा बताता है, ठीक है, निश्चित संख्या को बताता है द नंबर ऑफ पीपल, ठीक है। तो अप्लाइंग वेर सो लार्ज, तो जैसा कि मैंने बताया कि द नंबर ऑफ के साथ में प्लूरल नाउन यानी पीपल, ठीक है, जो वर्ब आएगी वो कैसी, सिंगुलर। क्यों? क्योंकि जो द नंबर होता है ये एक निश्चित संख्या को बताता है और इसी की जगह पे अगर ए नंबर ऑफ होता ना तो जो वर्ब आएगी आती है वो होती है प्लूरल। यही एक माइनर सा डिफरेंस है, ठीक है, ए नंबर ऑफ और द नंबर ऑफ के साथ में। ओके, तो हम्म देख लेते हैं, हमारे क्वेश्चन तो फिनिश हो गए ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो आज हमने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है। आप थोड़ा भी इम्प्रूवमेंट चाहते होंगे या जैसा भी आपको कोई सजेशन देना होगा मुझे ज़रूर बताएं, मैं बिल्कुल इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। आप ही की तरह मैं भी एक लर्नर ही हूँ, तो ठीक है, इसमें कोई बड़ा इशू है नहीं। और जो भी सजेशन होगा आपका मोस्ट वेलकम है। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर एक कोई प्रैक्टिस सेशन ले लेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। Thank you so much.